तो दोस्तों Elvish Yadav और Love Kataria के आने वाले सॉन्ग Yaaro Ke Yaar का पोस्टर हुआ आउट। जी हाँ दोस्तों, यूट्यूबर Elvish Yadav को आज के समय में भला कौन नहीं जानता, खासकर उनका फेमस डायलॉग जो वो कहते हैं एल्विश भाई के सामने कोई बोल सकता है क्या। जी हाँ, आपको बता दें दोस्तों कि Elvish Yadav अपनी प्रोफेशनल लाइफ के साथ ही अपने विवादों की वजह से भी लाइमलाइट में रहते हैं, लेकिन अब Elvish Yadav अपने आने वाले म्यूजिक वीडियो की वजह से खबरों में आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, Elvish Yadav को देश भर में पहचान तब मिली जब ये बिग बॉस के ओटीटी सीजन टू का हिस्सा बने। इतना ही नहीं, बिग बॉस का हिस्सा बनकर Elvish Yadav को खूब प्यार मिला और फैंस के प्यार की वजह से ही Elvish Yadav Bigg Boss OTT two का विनर बने। वहीं बिग बॉस के अलावा Elvish Yadav कई म्यूजिक वीडियो का हिस्सा भी रह चुके हैं और वहीं अब Elvish Yadav ने आज के दिन अपने नए म्यूजिक वीडियो का ऐलान कर दिया है और इस म्यूजिक वीडियो का टाइटल Yaaro Ke Yaar रखा गया है। जी हाँ दोस्तों, Elvish Yadav के नए म्यूजिक वीडियो का नाम Yaaro Ke Yaar रखा गया है, जो कि टाइटल से ही साफ पता चलता है कि इस म्यूजिक वीडियो में दोस्ती की कहानी बयां की जाएगी, क्योंकि दोस्तों पोस्टर में भी Elvish Yadav अपने दोस्तों संग नजर आ रहे हैं। जी हाँ, आपको बता दें दोस्तों कि इस पोस्टर को Elvish Yadav ने शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा है, यारों के यार के लिए तैयार हो जाओ, अल्टीमेट ब्रोमांस नंबर जल्द आ रहा है। इतना ही नहीं, इस पोस्टर के थ्रू एल्विश ने ये बता दिया है कि Yaaro Ke Yaar का Teaser शनिवार को सुबह 11 बजे रिलीज होगा। वहीं बात करें इस सॉन्ग के सिंगर के बारे में तो दोस्तों Elvish Yadav के साथ इस गाने में उनके खास दोस्त लवकेश कटारिया नजर आएंगे और इस गाने को अपनी बेहतरीन आवाज विभोर देने वाले हैं। वहीं इसके लिरिक्स राणा सोतल ने लिखे हैं और इस सॉन्ग में अपना बेहतरीन म्यूजिक रजत नागपाल ने दिया है। खैर बात करें इस सॉन्ग की रिलीज के बारे में तो दोस्तों Yaaro Ke Yaar के Teaser रिलीज होने की अनाउंसमेंट तो कर दी गई है, लेकिन अभी तक ये अनाउंस नहीं किया गया है कि ये गाना कब रिलीज किया जाएगा। तो दोस्तों आप सब कितने एक्साइटेड हैं Elvish Yadav के नए सॉन्ग Yaaro Ke Yaar को लेकर, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।